हेलो दोस्तों, मैं ओम शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel the A one study पर। तो आज का हमारा टॉपिक है russia और यूक्रेन से संबंधित, जहां पर पुतिन ने वेस्टर्न जो कंट्रीज है उनको चेतावनी दे दी है कि अब कोई बात नहीं होगी, अब सीधे एक्शन लिया जाएगा। क्यों कहा इन्होंने ऐसा, सारी अपडेट बताएंगे एक एक करके। तो सबसे पहले ये हमारा टेलीग्राम, ये इसका स्कैन कोड, आप इसको स्कैन करके हमारे टेलीग्राम लिंक से जुड़ सकते हो। यदि यहाँ से स्कैन नहीं होता तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए होते हैं, चाहे टेलीग्राम हो, व्हाट्सएप हो या Instagram हो, आप हमसे कनेक्ट हो सकते हो। तो जैसे कि पता है russia और यूक्रेन के बीच इस समय युद्ध चल रहा है और यह युद्ध इस समय नए मोड़ पर आकर खड़ा हो चुका है, क्योंकि अभी लास्ट वीक आपको याद हो यूक्रेन russia के kursk क्षेत्र जो होता है उसके अंदर घुस गया और लगभग 30 किलोमीटर अंदर तक चला गया और वहां पर उसने अपना कब्जा कर लिया, जिस पर बाइडन का भी रिएक्शन आया। बाइडन ने क्या बोला है, ये जो एक्शन हुआ है यानी ये जो मिलिट्री ऑपरेशन किया है यूक्रेन द्वारा, इसमें यूएस का कोई हाथ नहीं है। लेकिन उन्होंने ये बात बोली है कि ये पुतिन के लिए इस समय डिलेमा फॉर पुतिन, यानी पुतिन के लिए इस समय दुविधा का समय है। फिलहाल देखा जाए इस समय जो सीज फायर की बात की गई थी, यानी पार्शियल सीज फायर जो वहां पर था वो इस समय पूरी तरह से टूट चुका है। अब क्वेश्चन ये उठता है ये पार्शियल सीज फायर कैसे हो गया, वहां पर तो ऑलरेडी पहले से युद्ध चल रहे। तो इसको मैप के जरिए बताते हैं। तो ये जो आप देख रहे हो ये russia है और ये क्या हो गया, यूक्रेन हो गया। अब ये जो रेड कलर का आपको ये एरिया दिख रहा है ये इस समय russia के कब्जे में है, ये खार्किव है। तो यहां पर देखा जाए ये जो एरिया है सारा का सारा russia के कब्जे में है। अब russia इस समय मैसिव अटैक नहीं कर रहा था यूक्रेन के ऊपर और ना ही यूक्रेन ऐसा कोई मैसिव अटैक कर रहा था russia के ऊपर। तो फिलहाल यहां पर देखा जाए पार्शियल सीज फायर था, लेकिन अब यहां पर क्या हुआ, ये जो यूक्रेन है, यूक्रेन ने एंट्री कर दी इस वाले एरिया में, यानी ये जो kursk क्षेत्र है इस पर एंट्री कर दी, ये russia के अंडर में आता है, लेकिन फिलहाल इस पर अपना कब्जा कर लिया। लेकिन जैसे ही ये कब्जा हुआ, जो पार्शियल सीज फायर था उसका उल्लंघन हुआ। अब russia भी बड़े एक्शन के मूड में है इस समय। अब यदि देखा जाए ये जो यूक्रेनी प्रेसिडेंट है जेलेंस्की, ये क्या बोलते हैं, जब उन्होंने कुछ क्षेत्र पर अपना अधिकार कर लिया, उस पर कब्जा कर लिया, इनका ये कहना हुआ वहां पर कि अब इस क्षेत्र को बफर जोन बना दिया जाए। बफर जोन मतलब एक ऐसा एरिया होता है जहां पर कोई भी ना तो इस साइड से, यानी ना तो यूक्रेन की साइड से और ना ही russia की साइड से कोई भी वार नहीं होगा। ये एक तरह का खाली क्षेत्र हो जाएगा जहां पर किसी की एंट्री नहीं होगी। तो उसको यहां पर बफर जोन बनाने की बात की गई। लेकिन क्या हुआ वहां पर, आप ये देखिए, बफर जोन की उन्होंने बात तो कर दी, लेकिन खुद ये खुद क्षेत्र के अंदर एक के बाद एक वहां पर जो ब्रिज होते हैं उनको डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। आप ये फोटो देखिए, ये यहाँ पर आप ब्रिज दिख रहा होगा आप लोगों को। अब इस पर यूक्रेन के द्वारा अटैक किया जाता है और इसको डिस्ट्रॉय करके बर्बाद कर दिया जाता है ताकि इधर से उधर किसी की आवाजाही ना हो। तो फिलहाल देखा जाए इस समय इस क्षेत्र में काफी ज्यादा बवाल मचा पड़ा है। यूक्रेन और russia के मध्य ये जो युद्ध चल रहा था, अब russia ने भी अपना एक्शन लिया है, उन्होंने सीधा बोल दिया है, उन्होंने मना कर दिया है कि अब कोई बात नहीं होगी जो यूक्रेन है उसके साथ दोहा के अंदर। अब क्वेश्चन ये उठता है, दोहा के अंदर बात नहीं होगी, इसका मतलब क्या, इन दोनों के मध्य ऑलरेडी पहले से ही बात चल रही थी जब पार्शियल सीज फायर था, यानी इस सीज फायर को रोका जाए। यहाँ पे बता देता हूं, दोहा इन दोनों के मध्य मीडिएटर की भूमिका निभा रहा था russia और यूक्रेन के बीच में। तो दोहा में दोनों कंट्रीज के जो डेलीगेशन होते हैं उनकी मीटिंग होने वाली थी, लेकिन क्या हुआ, मीटिंग होने से पहले, ये जो मीटिंग होने वाली थी इसका मुख्य उद्देश्य यही था कि यहाँ पर सीज फायर हो जाए, युद्ध समाप्त हो जाए। लेकिन क्या हुआ, यूक्रेन ने russia के अंदर जो हमला किया है और उसके जो kursk क्षेत्र है वहां पर अपना कब्जा कर लिया है। अब इस मीटिंग तो दूर की बात है, मेरे ख्याल से अब कोई डेलीगेशन जाएगा नहीं, कोई वार्ता होगी नहीं, क्योंकि russia ने भी साफ साफ बोल दिया है। अब इस पर अमेरिका का भी रिएक्शन आया। अब अमेरिका क्या बोलता है, अमेरिका के जो सेनेटर है उनका क्या कहना है, उनका कहना है जो खुद क्षेत्र में यूक्रेन ने जो kursk का ओब्लास्ट क्षेत्र है उस पर यूक्रेन ने जो कब्जा किया है, जो घुसपैठ की है, अब इसके माध्यम से युद्ध की दिशा ही मुड़ जाएगी। अब क्या हुआ, जो पूरा का पूरा युद्ध क्षेत्र पूरा चेंज हो जाएगा। अब क्या होगा क्या नहीं होगा कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन इस समय russia कुछ बड़ा करने वाला है, क्योंकि उसने वेस्टर्न कंट्रीज को सीधे सीधे चेतावनी दे दी है, no more talk only action, मतलब अब कोई बातचीत नहीं होगी, कोई डेलीगेशन दोहा के अंदर नहीं जाएगा, अब सीधे कार्रवाई का समय है, कार्रवाई की जाएगी। जिससे यूक्रेन के जो जेलेंस्की है वो घबरा गए और वो अपने जो कलीग हैं उनसे वार्ता करने लगे। लेकिन इसी बीच एक ही खबर निकल के फिर से सामने आती है कि जो यूके के प्राइम मिनिस्टर है स्टीमर, उन्होंने सीधे सीधे यूक्रेन को सपोर्ट करने की बात कर दी है। उन्होंने सीधा बोला है यदि russia किसी प्रकार का बड़ा अटैक करता है तो उसका सपोर्ट करने की बात बोल दिया और बोला है सेल्फ डिफेंस में russia के खिलाफ वो एक्शन ले सकता है, यानी यूक्रेन का पूरा पूरा फुल सपोर्ट कर दिया है ब्रिटेन के द्वारा। अब ना केवल ब्रिटेन के द्वारा ये सपोर्ट किया जा रहा है बल्कि यूएसए के द्वारा भी ये सपोर्ट किया जा रहा है। और देखा जाए इस समय इसराइल भी इन्हीं के साथ है। क्यों साथ है? क्योंकि इसराइल के खिलाफ russia द्वारा ईरान में अपने वेपन भेजे जा रहे हैं, इस वजह से रूस के इस समय खिलाफ है। तो फिलहाल देखा जाए russia क्या एक्शन लेगा क्या नहीं लेगा कुछ कह नहीं सकते। फिलहाल जो भी अपडेट की आप लोगों को बताई, तो फिलहाल हमारी अपडेट यहीं तक थी। आप लोग कैसे लगी जरूर बताना, लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you.